तो हाय फ्रेंड, आज की इस video में हम आपको बताएंगे Email id kya होता है, Email id का यूज कैसे किया जाता है। आज की इस video में हम आपको ये भी बताएंगे आप दो मिनट के अंदर में आप अपनी Mobile से आप Email id, आप न्यू Email id आप किस तरह से बना सकते हो। क्योंकि अगर आप कॉलेज में या फिर आप कोई भी गवर्नमेंट सर्विस का अगर आप फॉर्म अगर आप भरे होंगे तब तो आपको Email id का आवश्यकता जरूर ही पड़ा होगा, क्योंकि आप समझ सकते हो कि Email id कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो आज की इस video को पूरा देखते रहिएगा। आज की इस video में ये भी बताऊँगा आप Email id kaise bana सकते हो और Email id का क्या सब यूज होता है। हाय गाइस, मैं हूं आदर्श, आपको Adarsh Kumar यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है।
भाई वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग से छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हो तो वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइबर बटन दिया गया है, यहाँ से चैनल को subscribe कर लेना। साथ में जो नोटिफिकेशन बेल आएगा आप इन पर भी क्लिक कर देना। जब आप इन पर क्लिक करोगे तब आपके सामने तीन ऑप्शन आएगा। तो आप फर्स्ट वाले जो ऑप्शन है ऑल पर, यहीं पर आपको यहाँ पर क्लिक करनी है। जब आप क्लिक करोगे उसके बाद जब भी हम अपने चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो प्लीज़ भाई इतना काम कर देना, इतना काम आप फ्री में कर सकते हो। यदि आप चैनल को subscribe कर लेते हो तो बस आपके एक सब्सक्राइबर से हौसला होता है, जिनके कारण मैं नेक्स्ट वीडियो आप लोग के लिए ही बनाकर लाता हूं। धन्यवाद।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने Mobile के यूट्यूब एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद सिंपली आपका जो है प्रोफाइल जो भी होगा उस पर आपको सिंपली एक बार क्लिक कर देना है। जो आपका सर्च के सर्च जो सिंबल है उसके जस्ट सामने में होगा। तो चलिए अब मैं इस, इस पर मैं एक बार क्लिक कर दिया हूँ। उसके बाद आपका जो नेम होगा, जो अभी आप देख रहे हो प्रोफाइल के जस्ट सामने में जो मेरा नेम है, एक बार आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तब आपके सामने इस तरह का स्क्रीन चलाएगा। तो जैसे अभी आप देख रहे हो कि हमारे फ़ोन में ढेर सारा मैं यहाँ पर कुछ फेक भी ईमेल में यहाँ पर बनाया हुआ हूँ। तो सिंपली आपको न्यू ईमेल बनाने के लिए आपको सिंपली अकाउंट के जस्ट सामने में एक प्लस का सिंबल है, तो सिंपली आपको प्लस वाले सिंबल पर एक बार आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर चेकिंग होगा और आपका जो भी स्टार्टिंग में पासवर्ड जो पहले से लगा हुआ है वही पासवर्ड आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा। तो चलिए अब मैं डाल देता हूँ। तो यहाँ पर वही पासवर्ड आपको डालना पड़ेगा। तो अब मैं सेम पासवर्ड डाल देता हूँ जो हमारे फ़ोन में पहले से लगा रहता है। तो अब यहाँ पर चेकिंग होगा और आपका जो है यहाँ पर Email id बनाने का जो न्यू Email id बनाने का ऑप्शन है वह यहाँ पर ओपन हो चुका है। तो चलिए अब मैं सिंपली यहाँ पर जाऊँगा क्रिएट अकाउंट पर। तो अब मैं इस पर एक बार मैं क्लिक करूँगा। तो चलिए अब मैं यहाँ पर क्लिक कर दिया हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, फॉर माई सेल्फ पर आपको क्लिक कर देना है, फॉर माई सेल्फ पर। तो चलिए अब मैं इस पर मैं क्लिक कर देता हूं, क्योंकि आप खुद का बनाओगे इसलिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पर फर्स्ट नेम डाल देना है, उसके बाद लास्ट नेम आपको डाल देना है। तो चलिए अब मैं यहाँ पर फर्स्ट नेम डाल देता हूँ और यहाँ पर नीचे में लास्ट नेम में डाल देता हूँ। तो फर्स्ट नेम में यहाँ पर मैं अभी जो डालने के लिए जा रहा हूँ वहाँ मैं ओम डाल देता हूँ और नीचे में हम यहाँ पर कुमार डाल देते हैं। तो अभी आप ध्यान से देखना कैसे ईमेल, Email id जो है वह बनाया जाता है। उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, आपको नेक्स्ट वाले सिंबल जो है इस पर आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो अब मैं यहाँ पर क्लिक कर दिया। उसके बाद आगे का जो स्टेप है वह यह है कि आपको अपना डेट ऑफ बर्थ जो है वह देना पड़ता है। तो चलिए अब मैं सिंपली अपना डेट ऑफ जो बर्थ है वह यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर डे और सेकेंड में मंथ और थर्ड में ईयर।
उसके बाद जो नीचे में ऑप्शन है यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है, आप मेल है या फिर आप फीमेल है, आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए अब मैं डे यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर मंथ भी और यहाँ पर ईयर हम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो अभी आप देख देख रहे हैं कि यहाँ पर सेलेक्ट हो चुका है और यहाँ पर मैं मेल सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद नीचे में आपको एक नेक्स्ट का एक सिंबल मिलता है, तो सिंपली आपको नेक्स्ट वाले सिंबल पर आपको क्लिक कर देना है एक बार। और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर क्या कर लेना है, जैसे अभी आप देख रहे हो सबसे नीचे में आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन मिलेगा यूज Mobile का और यहाँ पर नेक्स्ट का आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, यूज Mobile वाले जो सिंबल है इसी पर आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो आइए आप मैं क्लिक कर दिया हूँ। क्लिक करने के बाद आपका जो Mobile नंबर, अब जो भी सिम आपके फ़ोन में लगा होगा वह जो Mobile नंबर है वह आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। अभी मैं Mobile नंबर में हाइड में कर कर रखा हुआ हूँ क्योंकि कोई भी अपना डॉक्यूमेंट मेरा लीक न हो जाए, इसीलिए मैं यहाँ पर Mobile नंबर अपना छुपा कर रखा हुआ हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे में आपको यहाँ पर नेक्स्ट का एक ऑप्शन आता है, तो सिंपली आपको नेक्स्ट वाले सिंबल पर एक बार आपको क्लिक कर देना है। जब आप एक बार इस पर क्लिक करोगे उसके बाद जो आगे का प्रोसेस है वह आपको हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो गूगल वेरीफाई, तो आप यहाँ पर देख सकते हो गूगल का जो भी वेरिफिकेशन होता है वह यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। गूगल के तरफ से जो भी आपका Email id है वह बनकर यहाँ पर ओके हो गया है। और नीचे आपको आना है और यहाँ पर I agree वाला जो सिंबल है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। चलिए अब मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से आपको कोई भी पासवर्ड जो है वह आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए अब मैं सेलेक्ट में कर लेता हूँ यहाँ से पासवर्ड। तो इस तरह से आप यहाँ पर पासवर्ड जो है आप डाल सकते हो। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर जो पासवर्ड है वह आप सही से यहाँ पर डालना, क्योंकि यहाँ पर पासवर्ड काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर इम्पोर्टेंट रहता है, ठीक है ना। तो चलिए अब मैं डाल देता हूँ यहाँ पर पासवर्ड। तो पासवर्ड यहाँ पर हो गया है, तो दोनों में आपको सेम ही पासवर्ड आपको डाल देना है दोनों बॉक्स में। उसके बाद क्या करना है, आपको नेक्स्ट यहाँ पर करना है, एक बार नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। सॉरी, यहाँ पर पासवर्ड ले नहीं रहा है तो मैं फिर से यहाँ पर ट्राई कर रहा हूँ। तो यहाँ पर पासवर्ड डालने में थोड़ा समय लगेगा, तो यहाँ पर आपको रुक जाना है। तो यहाँ पर अब मैं फाइनली कुछ हार्ड पासवर्ड जो है वह मैं यहाँ पर डाल देता हूँ और फिर से इसको कट करूँगा और यहाँ पर डाल देता हूँ। तो गाइज बस ये कंप्लीट होने के लिए जा रहा है इसका प्रोसेस। तो ये कंप्लीट हो चुका है। अब मैं यहाँ पर नेक्स्ट किया हूँ। उसके बाद फिर से आपको यहाँ पर नेक्स्ट का एक ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पर आपको ऑप्शन आ जाता है ओम कुमार, आप देख सकते हो जीमेल आईडी इतना, और आपको फिर से यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। तो अब मैं यहाँ पर नेक्स्ट कर देता हूँ। उसके बाद नीचे में आई एग्री, I agree का एक सिंबल आएगा, तो सिंपली आपको यह ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो आपका यहाँ पर Email id है वह आपको यहाँ पर शो हो जाएगा, आपका बनकर ओके हो गया Email id. तो अब मैं आपको बताता हूँ Email id कहाँ पर शो करता है। तो चलिए यहाँ पर आप चेक कर लेते हैं कि Email id बना है या फिर नहीं बना है।
तो फाइनली गाइज आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो ईमेल जो आईडी है वह बन गया है और मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे आप देख सकते हो मेरा नेम का जो ओ एम है वह यहाँ पर पहले आ चुका है। इस पर मैं क्लिक करता हूँ, यही ना मेरा Email id था। यहाँ पर देख सकते हो ओम कुमार और यहाँ पर दिया हुआ है O M five eight three one four nine Gmail dot com. तो इस तरह से आप अपना भी Email id जो है वह आप बना सकते हो। अब मैं बताता हूँ Email id का यूज कैसे किया जाता है। जैसे कि आप अगर मान लो कोई भी फॉर्म भरते हो और उसमें आप अपना Email id अगर आप इतना अगर आप देते हो, जैसे मेरा है ओम कुमार इतना जो Email id है, अगर मैं कोई भी फॉर्म में अगर मैं दिया हूँ तो वह आपका जो mobile नंबर है उस पर आपको कॉल नहीं करेगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है आपका एग्जाम फॉर्म में वह डायरेक्ट आपको ईमेल करेगा। तो आपको उसको चेक करने के लिए सिंपली आपको गूगल पर जाना है और गूगल पर आपको जी मेल डॉट कॉम आपको केवल सर्च करना है। जैसे अभी आप देख रहे हो जी मेल डॉट कॉम, तो सिंपली आपको यह जो है वह आपको यहाँ पर सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद आपके सामने एक पेज खुलेगा और उसमें आपको यह मिल जाएगा कि आपका ईमेल पर जितना भी आप जितना भी फॉर्म आप भरे हो और आपको ईमेल आया है वह सभी ईमेल जो है आपको यहाँ पर मिल जाएगा। चाहे वह एग्जाम फॉर्म आप भरे हो, एग्जाम फॉर्म में कोई भी प्रॉब्लम अगर आएगा तो वह आपका जो भी Email id है वह आपको यहाँ पर ईमेल जो अगर वह आपको ईमेल किया होगा तो आपको सभी ईमेल आपको यहाँ पर मिल जाएगा। आप देख सकते हो यह ईमेल जो है वह पाँच चौबीस में आया है, यह बारह छब्बीस में आया है। तो इस तरह से आप यहाँ से ईमेल आप चेक कर सकते हो। तो गाइज मैं जानता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे Email id kaise banaya जाता है, Email id का यूज कैसे होता है, Email id आप अपने Mobile से कैसे आप चेक कर सकते हो, सभी जानकारी मैंने आपको दिया हूँ। तो प्लीज़ भाई वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगा है। अगर भाई वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करना। अगर चैनल पर न्यू हो तो चैनल को subscribe कर कर subscribe कर कर बेल आइकन ऑन कर देना प्लीज़। थैंक्स।